हेलो फ्रेंड, मैं हूँ ओमनी। फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है कि मैंने लास्ट vlog में बताया था कि मैंने काफ़ी सारी shopping की है राजा मंडी यानी कि आगरा के फेमस मार्केट से। उसका रीज़न रहा है, उसका रीज़न था कि मैंने आपको बताया था कि मैं कहीं जा रही हूँ, तो इस टाइटल से भी आपको शायद थोड़ा सा अंदाज़ा लग गया होगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैं प्लानिंग कर रही हूँ एक अपनी फैमिली के साथ एक ट्रिप प्लान की है मैंने, जिसमें मैं जा रही हूँ goa. यस, मैं goa जा रही हूँ, वो भी सेकंड टाइम जा रही हूँ। फर्स्ट टाइम मैं अपनी शादी के बाद गई थी, मुझे goa बहुत पसंद आया था। तो मैंने वहाँ पे प्लान कर लिया था कि अब की बार मैं यहाँ पे जब भी आऊँगी तो अपनी फैमिली के साथ आऊँगी, क्योंकि मेरे को बहुत मन है कि मैं एक बार अपने पेरेंट्स को एक ऐसी जगह दिखाऊँ जो कि शायद बहुत ज़्यादा फेमस है, खासकर न्यूली मैरिड लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। तो मैंने सोचा था कि मैं इस बार अपनी फैमिली के साथ आऊँगी यहाँ पे, तो वो दिन मेरे लिए आ गया, इसलिए ये दिन मेरे लिए बहुत ही ख़ास है कि मेरे को आप लोगों के साथ ये खुशी शेयर करने को मिल रही है कि मैं अपनी फैमिली के साथ goa जा रही हूँ। तो बस हमको एक दो दिन में निकलना है, यानी कि हमको परसों सुबह निकलना है। ये vlog शूट कर रही हूँ मैं, आप पता नहीं ये कब तक अपलोड होगा, तो लेकिन I hope आप लोगों को जल्दी अपलोड कर दूंगी मैं। तो बस मेरे को ये बताना था कि मैं goa जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे की है भर भर के shopping. मेरे लिए ये बहुत खास है। ये इसलिए भी खास है कि मेरे हस्बैंड ने मुझे ये गिफ्ट दिया है, क्योंकि मेरा आ रहा है बर्थडे 28 सितंबर, तो उस दिन मेरा है बर्थडे। तो मेरे हस्बैंड ने मुझे सरप्राइज़ दिया था कि आपके लिए इससे अच्छा बर्थडे गिफ्ट कोई हो ही नहीं सकता, कि क्यों ना मैं आपकी वो ख्वाहिश पूरी करूं जो कि आपने मुझे बताई थी। तो वो ख्वाहिश मेरी finally पूरी होने वाली है। तो मैं अपनी फैमिली के साथ जा रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखी है, क्योंकि मेरी बेटी की वजह से कुछ भी नहीं हुआ है, ना कोई shopping ना कोई कुछ, इतनी ज़्यादा नहीं हुई है। थोड़ी बहुत मैंने shopping की है, लेकिन ज़्यादा नहीं हो पाई है, क्योंकि मेरे को इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाया है कि मैं ज़्यादा shopping कर पाऊँ। लेकिन जितनी भी shopping की है मैं आपको दिखाऊंगी ज़रूर। तो इससे पहले मैं आपको बता दी हूँ कि मैंने बहुत सारी ज्वेलरी भी बाय की है राजा मंडी मार्केट से, कपड़े भी खरीदे हैं, मेकअप का सामान भी खरीदा है, जैसे कि मैंने आपको बताया था। लेकिन इस वक्त मेरी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि मेरे को बहुत सारी पैकिंग करनी है, बहुत सारा अपने हस्बैंड का बैग लगाना है, अपनी बेटी का बैग लगाना है, मेरे को अपना बैग लगाना है, और अपनी मम्मा के लिए भी मेरे को पैकिंग करनी है, क्योंकि मैं अभी अपनी मम्मा के घर ही हूँ। तो वहाँ पे मेरे को ये सब कुछ मैनेज करना पड़ रहा है। तो मेरे को बहुत ही मज़ा आने वाला है, मेरे को बहुत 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 खुशी हो रही है। तो क्यों ना सोचा आप लोगों के साथ ये खुशी शेयर करूँ, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली हो, मेरे सब्सक्राइबर हो, यानी कि मेरे फ्रेंड भी हो, फैमिली भी हो, हर तरीके से हो। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना ये खुशी मैं आपके साथ शेयर करूँ। जा रही हूँ पैकिंग, आप मेरी हालत देख सकते हैं कितनी बुरी हालत हो रही है। तो मैं जैसी थी मैंने सोचा क्यों ना ऐसे ही vlog बनाया जाए, आपको भी तो पता चलना चाहिए कि मैं नॉर्मल लाइफ में या नॉर्मली घर पे कैसे रहती हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं घर पे कैसे रहती हूँ। उस वक्त मेरी हालत जैसी थी मैंने वैसे ही उठाया और वैसे ही शूट करने बैठ गई कि भाई मुझे तो बस ऐसे ही शूट करना है, चाहे कुछ भी हो, क्योंकि मैं आप लोगों के संग कुछ भी हाइड नहीं रखना चाहती, मेरी खुशी हो या फिर कुछ भी हो, मैं आप लोगों के साथ सब कुछ शेयर करना चाहती हूँ। इसीलिए मैंने ये vlog ऐसे ही शूट किया और सोचा आप लोगों को भी ये खुशी अपनी शेयर करूँ ताकि आप लोग भी जान सके कि आखिर मेरी नॉर्मल लाइफ कैसी है। वैसे आने वाले व्लॉग्स में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार होने वाले हैं, उसमें बहुत सारे चैलेंजेस होंगे और मैं आपको goa की एक एक जगह को दिखाने की पूरी कोशिश करूँगी और मैं आपको बताऊँगी कि मैंने goa में अपना बर्थडे किस तरीके से सेलिब्रेट किया। इसलिए आप मेरे आने वाले सारे ब्लॉग्स को ज़रूर देखिएगा और उनको लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स अब करते हैं हम पैकिंग। पैकिंग मैं आपको दिखा देती हूँ। इस वक्त बहुत ही बुरी हालत हो रही है और आप देख सकते हैं मेरे सामने कितना सारा सामान पूरा पड़ा हुआ है, जो कि मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये पूरा सामान पड़ा हुआ है और मुझे ये सब कुछ पैक करना है अच्छे से। जाने से पहले कुछ तो स्टाइल करना चाहिए ना, तो यहाँ पे मैंने लिया है हेयर कट और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं फटाफट से सैलून गई थी कल, यानी कि जब भी मैंने vlog शूट किया है उससे एक दिन पहले जस्ट मैं सैलून गई थी और सैलून से मैंने अपना हेयर कट लिया था। मैंने अपनी बॉडी वैक्सिंग कराई थी, बॉडी पॉलिशिंग कराई थी, सब कुछ कराया था मैंने वहाँ पे। आखिर goa जा रही हूँ और वो भी <laughs> अपने बर्थडे के सेलिब्रेशन के लिए, तो तैयारी तो होनी चाहिए ना अच्छे से। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ अच्छे से कराया, मुझे बहुत ही मज़ा आया था वहाँ पे। काफ़ी टाइम बाद मुझे सैलून का टाइम मिला था जहाँ पे मैं अपनी कुछ केयर कर पा रही हूँ, वरना कुछ टाइम से बिल्कुल ही टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो सैलून के बाद इस तरीके से आप देख सकते हैं मेरा हेयर जो लुक है कुछ इस तरीके से आया है। I hope शायद आप लोगों को पसंद आया हो, तो कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि मेरा हेयर कट कैसा लगा आप लोगों को। मैंने सैलून में कम से कम 3 से 4 घंटे बिताए थे, तब जाके मुझे ये लुक मिला और बाकी का आप लोगों के सामने है। और उसके बाद फिर मैं घर के लिए रवाना हो गई और फिर उसके बाद मैंने कुछ shopping की और उसके बाद फिर मैं घर आ गई। अब आज की बात काफ़ी ज़्यादा करनी है पैकिंग, सब कुछ मैंने ऑलरेडी प्लान कर रखा है, लिस्ट बना रखी है ताकि मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। और उसके बाद ये ज्वेलरी, मेकअप, इन सब में से भी मुझे कुछ कलेक्शन निकालना है जो मुझे वहाँ पे ले जाना है। तो मैं अपनी journey का भी आप लोगों के साथ दिखाने वाली हूँ कि मैंने कैसे कैसे journey स्टार्ट की और कैसे कैसे वहाँ goa तक मैं पहुँची। तो आप आने वाले व्लॉग्स में बने रहिए और देखते रहिए मेरे ये व्लॉग्स। तो प्लीज़ लाइक भी ज़रूर कीजिए अगर आपको ज़रा सा भी अच्छा लगे। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।